A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.
नमस्कार, मैं स्वाति और आप देख रहे हैं Vindhya Times. आगामी लोकसभा चुनाव के मद्देनजर भाजपा ने अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं। 2024 के लोकसभा चुनाव में 400 पार के संकल्प को पूरा करने के उद्देश्य से भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने सर्वहारा वर्ग को साधने की दिशा में पार्टी ने प्रत्येक कार्यकर्ता की जिम्मेदारी तय करते हुए बूथ स्तर पर घर घर जाकर लोगों से उनके सुझाव आमंत्रित करने का अभियान चलाया है। इसी कड़ी में शगुन मैरिज गार्डन मऊगंज में आयोजित पत्रकार वार्ता में मऊगंज भाजपा जिला अध्यक्ष राजेंद्र मिश्रा ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमृतकाल में युवाओं से दो तक विकसित भारत बनाने का लक्ष्य निर्धारित करने का आग्रह किया है। पत्रकार वार्ता के दौरान मऊगंज मंडल अध्यक्ष शैलेंद्र गुप्ता, पूर्व नगर निगम परिषद अध्यक्ष अजय मिश्रा, मंडल उपाध्यक्ष विपिन मिश्रा, भाजपा नेता राममणि शुक्ला सहित अन्य लोग उपस्थित रहे।
नवनियुक्त और पहले जिलाध्यक्ष के तौर पर आप पत्रकार वार्ता कर रहे हैं, क्या उद्देश्य है?
सभी को मेरा बहुत बहुत प्रणाम, अभिवादन। भारतीय जनता पार्टी का एक मैं छोटा सा कार्यकर्ता हूँ। युवा मोर्चा से लेकर के युवा मोर्चा का जिलाध्यक्ष से लेकर के आज भाजपा का जिलाध्यक्ष, भाजपा का प्रदेश का प्रवक्ता भी रहा। आपके साथ पूर्व में लगातार मीडिया के साथ मेरी वार्तालाप होती थी प्रदेश से, भोपाल से। मुख्य रूप से विकसित भारत मोदी की गारंटी अभियान के तहत भारतीय जनता पार्टी एक संकल्प पत्र बना रही है और संकल्प पत्र में हमारे पत्रकार भाइयों का क्या सुझाव है। मोदी जी का सपना है कि दो हज़ार सैंतालीस तक हम भारत को अमृत काल के भारत की ओर ले जाएंगे, विश्वगुरु के भारत की ओर ले जाएंगे, भारत सोने की चिड़िया बने, भारत पूरे विश्व का नेतृत्व करे। उस दिशा में देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार काम कर रहे हैं और 10 वर्षों के शासन में आपने देखा होगा कि मोदी जी ने देश को किस ऊंचाइयों तक पहुंचाया है। आज चाहे अपन विदेश नीति की बात करें, चाहे रक्षा नीति की बात करें, सब में मैं डीपली नहीं जाऊंगा, चाहे ग्रामीण शौचालय की बात करें, चाहे आधारभूत ग्रामीण संरचना की बात करें, चाहे हमारी महिला बहनों की बात करें, चाहे किसान की बात करें, चाहे मजदूर की बात करें, चाहे विद्यार्थी की बात करें, आज भारत चरमोत्कर्ष स्थिति में पहुंचा है। चारों दिशाओं में भारत आज एक योद्धा के रूप में सामने आ रहा है और देश के यशस्वी प्रधानमंत्री पुनः प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। तो उनका एक उनका एक अभियान है कि जो हम संकल्प पत्र बनाएंगे विकसित भारत अभियान के तहत, संकल्प पत्र में हमारे वकील भाइयों की के क्या सुझाव हैं, हमारे पत्रकार बंधुओं के क्या सुझाव हैं, हमारे चार्टर्ड अकाउंटेंट के क्या सुझाव हैं, हमारे किसान के क्या सुझाव हैं, हमारे व्यापारी के क्या सुझाव हैं, हमारे विद्यार्थी के क्या सुझाव हैं, हमारे महिलाओं की क्या सुझाव हैं, उसका पूरा उन्होंने एक खाका बनाया है। और भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय नेतृत्व पूरे प्रदेशों में एक साथ 8 से लेकर के 10 मार्च तक हम एक अभियान के माध्यम से प्रत्येक बूथ में, प्रत्येक ग्राम पंचायत में, प्रत्येक गांव में जा जा कर के भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता विकसित भारत संकल्प योजना जो मोदी जी की गारंटी है, उस योजना में हम घर घर जाएंगे और देश को कैसे बढ़ा सकते हैं वो संकल्प पत्र में हम सबका सुझाव लेंगे। और सुझाव लेने के बाद उस पूरा सुझाव कंपाइल्ड होगा और कंपाइल्ड के बाद हम इसको देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी को प्रेषित करेंगे।
घोषणा पत्र में इस तरीके की सहमति लेना एक पहला ऐसा है जो अभी तक नहीं हुआ।
हमारे और आपके पूर्वज कभी कल्पना नहीं किए होंगे कि राम का मंदिर बनेगा। हम और आप कभी कल्पना नहीं किए होंगे कि देश में 370 खत्म होगी। इस देश में जहां हम लोग नारा लगाते थे कि जहां हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है, और जो कश्मीर हमारा है वो सारे का सारा है। पर आज दुर्भाग्य से कांग्रेस का शासन था और कांग्रेस के शासन में ये कश्मीर में रहने के लिए, कश्मीर में निवास करने के लिए, कश्मीर में जाने के लिए अलग से कानून होता था। पर एक भारत माँ का लाल हुआ नरेंद्र मोदी, जिसने, जिन्होंने धारा 370 खत्म किया। एक भारत माँ का लाल हुआ नरेंद्र मोदी, जिन्होंने हर एक एक घर में शौचालय बनवाया। एक भारत माँ का लाल हुआ गांव के एक एक घर में स्वच्छ जल का पानी पहुंचा रहा है। एक भारत माँ का लाल हुआ नरेंद्र मोदी, जो विश्व में डंका बजा करके आज अमेरिका जैसे शक्तिशाली राष्ट्र के राष्ट्रपति उसके स्वागत के लिए पलक पावड़े बिछा करके। मोदी जी का जो काम होता है सब अद्भुत होता है और अनोखा होता है। उसी कड़ी में उनका ये, उनका ये अभियान है कि हम हर वर्ग के, हर समाज के, समाज के हर प्रबुद्ध नागरिक से देश को कैसे विकसित भारत की ओर, अपन भारत को विकसित भारत की श्रेणी में कैसे ले जा सकते हैं, भारत चरमोत्कर्ष स्थिति में कैसे हो सकता है, आम आदमी का सबका हम सुझाव लें और उस सुझाव को हम कंबाइंड करके अपने घोषणा पत्र में रखें और फिर 5 साल की हम कार्ययोजना बना करके और देश को आगे बढ़ाएं। जनता पार्टी का प्रथम जिलाध्यक्ष हूँ। हम और आप एक परिवार के सदस्य हैं और भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता बेस पार्टी है। यहाँ संगठन का पूरा खाका भी नया बन रहा है। तो आपके माध्यम से भारतीय जनता पार्टी के जो 564 बूथ हैं, सभी बूथ के कार्यकर्ता से लेकर के शक्ति केंद्र के कार्यकर्ता, मंडल के कार्यकर्ता और जिला के कार्यकर्ताओं से मैं आप, आपके माध्यम से आग्रह करता हूँ, हूँ कि भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता को अगर रात को 12 बजे भी उसकी ज़रूरत हो तो भारतीय जनता पार्टी का जिला अध्यक्ष उनके काम के लिए, उनके सहयोग के लिए, उनके साथ समन्वय बनाने के लिए उपस्थित है। साथ ही यहाँ की जनता जनार्दन से भी, मऊगंज जिले की जनता जनार्दन से भी मैं आग्रह करना चाहता हूँ कि चूँकि मैं यहीं का बेटा हूँ, यहीं से पला बड़ा हूँ, यहीं से पढ़ा हूँ, तो आपको अगर लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के जिला अध्यक्ष के रूप में विकसित मऊगंज बनाने में और मऊगंज को Madhya Pradesh का प्रथम जिला बनाने में भारतीय जनता पार्टी के जिला अध्यक्ष के रूप में अगर मेरी कोई भी भूमिका गिलहरी के रूप में भी होती है तो आप लोग मुझे याद करिए। मैं 24 घंटे सातों पहर इस जनता की सेवा के लिए उपलब्ध रहूँगा।
A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.